कांग्रेस विधायक कांतिलाल भूरिया अल्प प्रवास पर अलीराजपुर आए, जहां भ्रष्टाचार का आरोप झेल रहे BJP सांसद गुमान सिंह डामोर पर अपना गुस्सा निकालते हुए कांतिलाल भूरिया ने जमकर निशाना साधा। तो वहीं उपचुनाव में भूरिया परिवार पर अपनी हार का ठीकरा फोड़ने वाले कांग्रेस नेता महेश पटेल को भी कांतिलाल भूरिया ने आड़े हाथों लिया। अलीराजपुर जिले के दौरे पर आए कांग्रेस विधायक कांतिलाल भूरिया ने मीडिया से बातचीत करते हुए BJP सांसद गुमान सिंह डामोर पर जमकर निशाना साधा, जहां सांसद डामोर पर लगे भ्रष्टाचार के आरोपों को लेकर कांतिलाल भूरिया ने कहा कि गुमान सिंह डामोर ने खुलेआम डाका डाला और सरकार को कानो कान खबर तक नहीं हुई।
उधर से जिन्होंने पिया वो बेचारा उसके पेट टेढ़े हो गए, उसके अपना दांत मैंने टेढ़े हो गए, उसके ऐसे कई हमारे आदिवासी बच्चे बेचारे लूले लंगड़े होके बैठे हैं। तो ऐसे कई लोगों ने 511 गांव में ये प्रभाव पड़ा है, 511 गांव में ये पूरी पट्टी में, और बच्चे के पेट टेढ़े हो गए, दांत टेढ़े हो गए, जो गर्भ में बच्चे थे उनको भी, उनको भी हो गए। इतना बड़ा अपराध इसने गुमान सिंह डामोर और ये कलेक्टर गणेश शंकर, इन लोगों ने मिलके खुले आम डाका डाला और सरकार को काना कान कोई खबर ही नहीं। और जब ये मामला माननीय न्यायालय ने जब कहा तो कलेक्टर भी पीछे हट गया, तब डायरेक्ट ये सारा इतनी धाराओं में ये केस उठाया। ये फ्लोराइड के लिए ये पूरी तरह से लोग परेशान हैं। दो हज़ार छः सात में ये मामला आया हुआ था पैसे देने का, पर उसमें उन्होंने पूरी निपापोती की और गुमान सिंह डामोर और उनके साथी जो लोग थे उन्होंने पूरा पैसा हजम कर लिया। और
वहीं उपचुनाव में भूरिया परिवार पर अपनी हार का ठीकरा फोड़ने वाले कांग्रेस नेता महेश पटेल को भी कांतिलाल भूरिया ने आड़े हाथों लिया, जहां उन्होंने महेश पटेल पर जमकर निशाना साधा।
में कांतिलाल भूरिया बिना उसकी चाय तक नहीं पी इस चुनाव की। और मैंने अपने घर के खाना खाया, सुबह से निकलता, पूरे मीटिंग करते करते पूरे विधानसभा में घूमता था और मैंने उसका प्रचार नहीं, उसकी जमानत जब्त हो जाती। हमने जगह सारे कार्यकर्ताओं को जगह जगह लगाया न, वो कहता भूरिया परिवार हारा, तू तेरे कर्म से हारा, हम क्या करें, हम क्या करें उसके लिए? भाई हमने तो जिताने की पूरी कोशिश की, पूरी कोशिश की। और पटेल परिवार को कांतिलाल भूरिया ने ऊपर उठाया। वेस्ता पटेल को क्या नज़र से देखते थे पहले लोग, उसको मैंने विधायक बनाया, जिला कोऑपरेटिव बैंक का अध्यक्ष बनाया, मैंने उसको पर मुकेश को मैंने विधायक बनाया। आज हमारी सहानुभूति वेस्ता पटेल के परिवार के ऊपर है, पर ऐसे गद्दार लोग हैं वो इस तरह से बात करें तो गले नहीं उतरते, किसी को नहीं उतर रही। अलीराजपुर जिले वाले और jhabua वाले कह रहे किस मुंह से कहा उसने कि।
कुल मिलाकर देखा जाए तो भ्रष्टाचार के आरोप झेल रहे सांसद गुमान सिंह डामोर और भूरिया परिवार पर हार का ठीकरा फोड़ने वाले महेश पटेल पर कांतिलाल भूरिया का गुस्सा फूट पड़ा, जहां उन्होंने दोनों नेताओं को आड़े हाथों लेते हुए निशाना साधा। अलीराजपुर से MP News के लिए आशीष वाघेला और जोबट से संजय वाणी की रिपोर्ट।